तो गाइज़ ये एक बहुत बड़ा एक एजुकेशन इंडस्ट्री में बहुत बड़ा एक मुद्दा बनता जा रहा है कि जितने भी हमारे यहाँ एम बी एज़ हैं या इंजीनियर्स कह लो, उनको जॉब नहीं मिल पा रही है। तो इसका मेन रीज़न क्या है? और स्टूडेंट्स भी इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि वो MBA तो कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास जॉब क्यों नहीं है। देखिए, बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने इसके बारे में अपनी राय दी है और ज़्यादातर लोग यही बोलते हैं कि उनको पढ़ने के बाद भी काम करते नहीं आता। और अगर मैं सिर्फ स्पेसिफिकली MBA की बात करूं तो MBA का जो करिकुलम है या MBA से आप क्या सीखते हो, MBA है बिजनेस और बिजनेस है सेल्स, और सेल्स नहीं सिखाया जा रहा है, बिजनेस करना नहीं सिखाया जा रहा है। हम जाके MBA में बहुत सारी बुक्स पढ़ रहे हैं, एग्ज़ाम क्रैक कर रहे हैं, पास कर रहे हैं, 90% के साथ उसको एग्ज़ाम में नंबर ला रहे हैं, लेकिन जो उसमें एक मेन चीज़ है वो है सेल्स करना, वो है बिजनेस चलाना। वो प्रैक्टिकल इंफॉर्मेशन, प्रैक्टिकल नॉलेज कोई नहीं दे रहा है, क्योंकि वहाँ पढ़ा रहे हैं टीचर्स, और टीचर्स ने भी कभी खुद कोई बिजनेस नहीं किया, टीचर्स ने भी कभी कुछ सेल्स नहीं किया, तो उनके लिए भी वो चीज़ को बताना बड़ा मुश्किल है। हाँ, वो एक मेंटली फिट कर देते हैं स्टूडेंट्स को कि जब वो ऑफिस में जाएं तो जो भी उनको टास्क दिया जाए वो परफॉर्म करें, लेकिन कस्टमर सर्विस और ये जो टास्क है इसको कहते हैं हम इंडस्ट्री में बैक ऑफिस या कस्टमर सर्विस, जहाँ पे आपको कोई काम दिया जाता है आपको वो करना होता है। और ये काम जो है ये बहुत ही लिमिटेड अमाउंट ऑफ में है कंपनीज में। तो इतने सारे एम बी एज निकल रहे हैं, अब सबको तो आप कस्टमर सर्विस या बैक ऑफिस के काम में नहीं दिला सकते, तो उनको जॉब मिलती है सेल्स की, उनको जॉब मिलती है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की, उनको कोई प्रोडक्ट बेचना पड़ता है, उनको जाके अपनी कंपनीज की सर्विसेज को बेचना पड़ता है प्रोफेशनल क्लाइंट्स को या फिर आउटसाइड में जाके कस्टमर्स को, जो कि सेल्स के तहत आता है। और सेल्स कोई सिखा नहीं रहा है, और सेल्स आपको आता है सीखते, लेकिन सेल्स में जो सैलरी होती है वो कम होती है, इंसेंटिव बेस्ड होती है, तो उसमें काम करना बड़ा मुश्किल होता है because sales is not easy, क्योंकि किसी को कुछ बेचना बहुत ही मुश्किल काम है, और स्पेशली तब जब आपकी कंपनी की सर्विस और प्रोडक्ट में दम ना हो। तो इसलिए ये एम बी एस को जॉब इसलिए नहीं मिल रहा है, या भाई मेरे आपको जॉब इसलिए नहीं मिल रहा because you don't know sales. जिस दिन आपको सेल करते आ गया, जिस दिन आपको किसी को अपनी सर्विस या प्रोडक्ट बेचते आ गया, उसके बाद आपको पीछे हटके देखने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि कंपनी आपको खुद हायर करेंगे। अगर आप कोई एक छोटा सा बिजनेस चला लेते हो, कोई रेस्टोरेंट बिजनेस चला लेते हो, कोई अपनी एक छोटी सी शॉप चला लेते हो, उस दिन आपको किसी के पास जॉब जाने मांगने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप बिजनेस जानते हो, आप सेल्स करना जानते हो, आप कस्टमर्स के साथ कैसे रिलेशन क्रिएट करना है वो जानते हो।
तो ये चीज़ों को सीखना पड़ेगा, तब जाके आपका MBA में जो करिकुलम में जो बुक्स होती हैं उसमें जो स्किल्स आप ग्रैब करते हो तब वो आपको काम में आएंगी। लेकिन अगर आप सिर्फ एग्ज़ाम क्रैक करोगे, अगर आप सिर्फ पढ़ के निकाल दोगे, तो फिर इंडस्ट्री में जाने के बाद स्टूडेंट्स का बुरा हाल होगा और इसलिए उनको जॉब नहीं मिलती। क्योंकि किसी ने भी जो कंपनी खोली है वो चाहता है कि वो जो सर्विस कस्टमर्स को दे रहा है, वो जो प्रोडक्ट कस्टमर्स को दे रहा है, वो कस्टमर खरीदे, उसके लिए पे करें, तब वो आपको पे करेगा। अगर वो चीज़ बिक ही नहीं रही, अगर उसका बिजनेस चल ही नहीं रहा, अगर उसकी सर्विस बिक नहीं रही है, अगर उसका प्रोडक्ट बिक नहीं रहा है, तो वो आपको कैसे पे करेगा? और ऐसे बहुत कम लोग हैं जो ऐसी सर्विसेज और प्रोडक्ट को अच्छे से बेच पाएँ मार्केट में जाके कस्टमर्स को और उनको बेनिफिट दे पाएँ। तो इसलिए कंपनीज कस्टमर सर्विस में बहुत कम लोगों को लेती हैं, स्पेशली गर्ल्स को कस्टमर सर्विस में रखा जाता है। और बॉयज़ जितने भी हैं जो MBA करते हैं, आई I mean mean, एक एवरेज लेवल के कॉलेज से MBA करते हैं, उनको बहुत मुश्किल जाती है और उनको सेल्स में जॉब मिलती है और आफ्टर अ सर्टेन टाइम वो सेल्स छोड़ देते हैं और उनके लिए जॉब का कोई ऑप्शन नहीं बचता है। तो गाइज अगर आपको जॉब चाहिए है तो आपको सेल्स सीखना पड़ेगा, आपको बिजनेस करते आना पड़ेगा और ये सब तभी आएगा जब आप जाके ग्राउंड फील्ड पे जाके काम करोगे, एक्सपीरियंस लोगे और उससे सीखोगे। है ये टफ होता है, एट फर्स्ट ये बहुत टफ होता है, लेकिन जैसे जैसे आप टाइम क्रॉस करोगे आपको एक्सपीरियंस आएगा और ये सारी चीज़ें आप सीख जाओगे और उसके बाद आपको JOBS की कमी नहीं होगी। क्योंकि एम्प्लॉयर्स को चाहिए ये, एम्प्लॉयर्स को चाहिए अच्छे एम्प्लॉयज़ जो सेल कर सकें, जो कस्टमर सर्विस में बैठ सकें, जो सर्विसेज बेच सकें। तो ऐसे लोगों को, को वो जॉब देना चाहते हैं और ऐसे लोग जब उनको जॉब नहीं मिलते तो फिर वो उनको जॉब कैसे वो पैसा फंसा दें उन पे, बिकॉज उनको रेवेन्यू चाहिए, कम चाहिए तभी तो कंपनी चलेगी, नहीं तो जो ओनर है वो तो लुट जाएगा ऐसे एम्प्लॉयज़ को अगर हायर करेगा। और इसलिए MBAs को जॉब नहीं मिल पा रही है। तो ये मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है, आई होप आपको हेल्प किया होगा। और अगर आप ये वीडियो देख रहे थे तो बिल्कुल आप जाओ सेल्स को सीखो, आप जाओ कस्टमर सर्विस को सीखो, आप जाओ कस्टमर्स को कैसे सर्विसेज बेचा जाता है, कैसे एक अच्छा रिलेशन क्रिएट किया जाता है, इस पे वर्क ऑन करो। क्योंकि जब आप इस पे वर्क ऑन करोगे तो JOBS की आपको कभी कमी नहीं होगी।